जय माता दी। कैसे हैं आप सभी? नवरात्रि के पावन पवित्र दिन है और पंचमी का सुंदर दिन है। आप सभी को बड़े सरलतम तरीके से इन उपायों को करना है ताकि आपके मनोरथ सिद्ध हो। शनिवार का दिन होने के कारण यह और अधिक श्रेष्ठ हो गया है। देर न करते हुए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने घर के दरवाजे पर जरूर से एक चीज़ रख लेनी है ताकि आप सभी के जो कार्य अटक रखे हैं, जैसे मनचाहा विवाह से संबंधित, पुत्र प्राप्ति से संबंधित, रोग इत्यादि और घर में समृद्धि से संबंधित, वह इस नवरात्रि के दिन तुरंत से पूर्ण हो जाए। आप सभी को एक छोटी सी कटोरी लेनी है और घर के दरवाजे पर रख देना है। रखना कहाँ है? गुरुजी कहते हैं उल्टे हाथ की तरफ रखना है, इस बात का ध्यान रखें। और साथ ही आप सभी को उस जो है कटोरी के अंदर आप सभी को रखने हैं थोड़ा सा काले तिल। काले तिल शनि से संबंध रखते हैं और शनिवार के दिन ही यह उपाय किया जाता है। शनिवार की रात को आपको काले तिल रख देने हैं उस जो है जो कटोरी ली है आपने उसके अंदर। धान गुरुजी कहते हैं, परंतु धान जो है चावल से ही होते हैं, तो चावल मिल जाए तो वह ले, नहीं तो धान भी ले सकते हैं। धान हर जगह मिलना उपलब्ध नहीं है, ऐसी स्थिति में आप चावल भी ले सकते हैं। अब दाने कितने लेने हैं, इच्छा शक्ति आपकी है, आप ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन या बिना गिने अपनी इच्छा अनुसार तीन चीज़ें जो है उस कटोरी में रख दीजिए। आप सभी को थोड़ा सा उस जो है कटोरी में काले तिल डालने हैं, थोड़ा सा आपको जौ रखनी है। जौ भी बड़ा बाजार में बड़ी आसानी से मिल जाती है, पाँच सात रुपए की आपको उपाय के लिए मिल जाएगी किसी भी पूजा की शॉप में। जौ राहु से संबंध रखता है, चावल चंद्रमा से संबंध रखता है, काले तिल शनि से संबंध रखता है और यह तीनों कुंडली में बैलेंस है तो सब कार्य स्वतः ही बन जाते हैं। तो आपको जौ और आवश्यक रूप से काले तिल और धान, धान ना हो तो चावल जो है एक कटोरी में अपने दरवाजे के उल्टे हाथ की तरफ रख देना है, ठीक है। शनिवार की रात को आपको पूरे रख देना है और अपने पितृदेवता, अपने कुल देवी मैया, अपने इष्ट सभी देवी देवताओं का आप सभी जो है प्रभु का स्मरण कर कर जो शनिवार की आपने रात को रख दिया, अब रविवार की सुबह आप सभी को इस कटोरी को उठा लेना है, ठीक है जी। उठा लिया अपने कटोरी को और इस कटोरी में आप सभी को पूर्ण रूप से घर में इसे घुमा लेना है। साथ के साथ आप सभी को एक कटोरी में कच्चा दूध लेना है और जल का पात्र लेना है, ठीक है जी। एक कटोरी में कच्चा दूध और जल का थोड़ा सा आप लोटा ले लीजिए और जो आपने रात भर सामग्री रख रखी है उस कटोरी को उठाकर चले जाइए महादेव के मंदिर में। महादेव के मंदिर में, और इस बात का भी ध्यान रखिए कि वह जो सामग्री है कटोरी में रखी हुई उसे पूरे घर में भी जरूर से घुमाना है। तत्पश्चात आप सभी को शिव मंदिर में सबसे पहले जल का लोटा समर्पित कर देना है और कच्चा दूध भी समर्पित करना है। शिव महापुराण के मूल मंत्र गुरु जी कहते हैं Shree Shivay नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए आप सभी को पहले कच्चा दूध शिव पर चढ़ाना है और जल चढ़ाने के बाद गोलबत्ती का घी का दीपक लगाने के बाद आप सभी को यह सभी चीज़ें, धान, काले तिल, जौ, ठीक है जी, धान ना हो तो चावल भी ले सकते हैं, आपको शिवलिंग पर परिपूर्ण रूप से समर्पित कर देने हैं। धीरे धीरे आप देखेंगे परिवार में समृद्धि आ रही है, सुख आ रहा है, कल्याण हो रहा है और विपदा टल रही है और हमेशा खुशियों की बरकत हो रही है। तो करके देखिएगा, देर रात्रि तक महादेव आपके जीवन में किस स्वरूप में फल देंगे पूछिएगा। आप जरूर से महादेव को अर्थात गुरु जी को पत्र लिखिएगा। साथ ही कोई प्रश्न है पूछ लीजिएगा, आपका अपना चैनल है। और साथ ही आप सभी से अनुरोध है कमेंट्स में पूर्ण रूप से Shree Shivay नमस्तुभ्यम लिखना न भूलें। तो हमने बात कर ली प्रथम उपाय की, बढ़ते हैं दूसरे सरल से उपाय की तरफ। आप जानते होंगे यह उपाय गुरुजी ने पूर्ण रूप में अपने आप में अद्भुत कहा है। देखिए शनिवार का दिन है, कैसे भूला जा सकता है इस दिव्य उपाय को करना। शनिवार का दिन शनि राहु से संबंध रखता है, जो कि अपने आप में अद्भुत है। तो आप सभी को क्या करना है, शनिवार के दिन दूसरा उपाय बताना चाहूँगी। आप सभी को शनिवार के दिन या तो समी वृक्ष के नीचे या जो है पीपल वृक्ष की जड़ में यह उपाय करना है। गुरु जी कहते हैं समी और पीपल का वृक्ष ऐसा है, आप महीने भर में एक बार भी यह उपाय कर लेते हैं ना तो यह जीवन में आपके उन्नति ही करेगा, किसी भी स्वरूप में दुख तकलीफ नहीं आएगी। आप सभी को समी वृक्ष की जड़ में थोड़ा सा कच्चा जो है दूध लेना है या पीपल वृक्ष की जड़ में महीने भर में एक बार ही किया जाता है। आपको थोड़ा सा काले तिल डालने हैं और आवश्यक रूप से काली मिर्च डालनी है। कच्चे दूध में काले तिल और काली मिर्च डालकर जो शनिवार के दिन समी वृक्ष के जड़ में या आवश्यक रूप से जो समी या पीपल वृक्ष की जड़ में समर्पित कर देता है और समी या पीपल वृक्ष की जड़ में सरसों के तेल का, गोल बत्ती का, घी का दीपक लगा देता है, उसके भाग्य की रेखाएं स्वतः ही सही हो जाती हैं और कष्ट संकट पीड़ा का निदान हो जाता है। तो आप सभी को आवश्यक रूप से पावन पवित्र इन नवरात्रि के शनिवार में यह दिव्य प्रयोग करके देखना है, लाभ आपको मिलना है। ऐसा न कर पाने की स्थिति में साधारण सरल तरीके से आप सभी दीपक भी सिर्फ जो है शनिवार के दिन पीपल वृक्ष की जड़ में सरसों के तेल का लगा देते हैं तो भी निश्चित ही आपको लाभ मिलता है। अभी के लिए इतना ही। इससे पहले चैनल पर वीडियो जो कि पंचमी के दिन स्वास्तिक का किया जाता है वीडियो में बताया गया है, कृपया उस वीडियो को भी जरूर से देखें।